जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज के इस लेक्चर में हम रेलवे का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, that is air brake system. इसको समझने की कोशिश करते हैं दो तीन लेक्चरों में इसको। तो दोस्तों होता क्या है कि जो ब्रेकिंग सिस्टम है पहले इसको समझेंगे हम। तो ब्रेकिंग सिस्टम का मतलब होता है, हम यहाँ पर जो भी बातें करेंगे, जैसे ब्रेकिंग सिस्टम को समझेंगे तो हम इंडियन रेल के रेफरेंस में समझेंगे। तो ब्रेकिंग सिस्टम एक उपकरणों की ऐसी व्यवस्था है, एक पुर्जों की ऐसी व्यवस्था है जो किसी भी रोलिंग स्टॉक, जो कोच हो या वैगन हो, उसकी स्पीड को कंट्रोल करती है या पूरी स्पीड को रोक देती है। तो ब्रेकिंग सिस्टम का मतलब होता है कि उपकरणों की ऐसी व्यवस्था जो किसी भी रोलिंग स्टॉक, चाहे कोच हो, चाहे वैगन हो या लोको हो, उसकी स्पीड को कंट्रोल करे या उसको रोक दे, उस व्यवस्था को बोलते हैं ब्रेकिंग सिस्टम। तो इस ब्रेकिंग सिस्टम के लिए हमें दो चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है। एक तो सोर्स ऑफ एनर्जी, ठीक है, एक तो होता है सोर्स ऑफ एनर्जी। जैसे मान ले एक मेरे पास ब्रेक सिलेंडर होगा, एक मेरे पास ब्रेक सिलेंडर होगा, उसमें मुझे क्या होगा, ये ये पिस्टन है, ये पिस्टन है, तो मुझे एक सोर्स ऑफ एनर्जी चाहिए जो इस पिस्टन को आगे धकेले, है ना। तो एक तो चाहिए मुझे सोर्स ऑफ एनर्जी, और वो सोर्स ऑफ एनर्जी हमारे इंडियन रेलवे में क्या होती है, कंप्रेस्ड एयर। कंप्रेस्ड एयर वो सोर्स ऑफ एनर्जी है जो पिस्टन को फोर्स देगी, है ना। तो AIR BRAKE system का मतलब क्या है, एक उपकरणों की ऐसी व्यवस्था जो कंप्रेस्ड एयर से चलती हो, इसे बोलेंगे आप AIR BRAKE system. मतलब उपकरणों की एक ऐसी व्यवस्था जो किसी की स्पीड कंट्रोल करती हो। तो दो चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है, एक तो सोर्स ऑफ एनर्जी और एक होता है जिसको बोलेंगे ब्रेक रिगिंग या बोलेंगे आप ब्रेक गियर। एक तो ऐसा ऐसा सोर्स ऑफ एनर्जी चाहिए आपको जो इधर से ब्रेक सिलेंडर के ब्रेक सिलेंडर तक आए, और एक ब्रेक सिलेंडर से जब ये जब ये एनर्जी फोर्स में कन्वर्ट हो जाएगी तो ये फोर्स जब व्हील तक जाएगा तो हमें यहाँ भी एक उपकरण की उपकरण की व्यवस्था चाहिए, एक ऐसी व्यवस्था चाहिए कि उस फोर्स को ब्रेक सिलेंडर से व्हील तक ले जाए, तभी तो व्हील रुकेगा और तभी उसकी स्पीड कंट्रोल होगी। तो मैं ये बताना चाह रहा हूँ आपको कि जो AIR brake system होता है उसमें दो चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है। एक तो सोर्स ऑफ एनर्जी जो फोर्स प्रोड्यूस करे, जो बल को प्रोड्यूस करे, और जब वो बल प्रोड्यूस हो जाएगा, जब उसका पिस्टन पे उसका फोर्स पड़ेगा, तो उस पिस्टन से उस फोर्स को व्हील तक ट्रांसमिट करने के लिए हमें और भी पुर्जों की आवश्यकता पड़ती है, और जिन पुर्जों की आवश्यकता पड़ती है उन्हें बोलते हैं ब्रेक गियर या ब्रेक रिगिंग। मैं ऐसे समझाने की कोशिश करता हूं उसे, इसे ऐसे समझने की कोशिश करते हैं। जैसे मान लीजिए ये ब्रेक सिलेंडर है, यहां बना लेते हैं इसको। ये ब्रेक सिलेंडर अगर मेरा है और ब्रेक सिलेंडर में अगर मैं ऐसे मान लूं ये मेरा पिस्टन है, है ना। अब इसमें क्या होगा, इधर से ये AIR brake system है, तो AIR brake system में एयर का मतलब है कि compressed air will be used as a source of energy. Energy का जो सोर्स होगा वो कंप्रेस्ड एयर होगी। जैसे इधर से क्या होगा, इसमें कंप्रेस्ड एयर आएगी। कैसे आएगी, जैसे हम क्या करेंगे, एक कंप्रेसर बनाएंगे, एक कंप्रेसर लेंगे जो क्या करेगा, एटमॉस्फेयर से एयर को सक करेगा, है ना। ये क्या होती है, लोको में व्यवस्था होती है एक कंप्रेसर की। ये इस कंप्रेसर से हम क्या करेंगे कि इसको ऐसे थोड़ा सा इधर बना देता हूं मैं। इस कंप्रेसर से क्या करेंगे, हम एक एमआर अटैच कर देंगे, मेन रिजर्वायर बोलते हैं। और इससे क्या करेंगे, इस जो कंप्रेस्ड एयर होगी उसे मेन रिजर्वायर में उसको स्टोर कर लेंगे। इस मेन रिजर्वायर से हम क्या करेंगे, एक ड्राइवर, इसको बोलेंगे ड्राइवर ब्रेक वाल्व, जो वहां से ड्राइवर उस कंप्रेस्ड एयर के प्रेशर को रेगुलेट करेगा, है ना। ये सारी व्यवस्था लोको में होती है यहां से यहां तक। फिर इस ड्राइवर ब्रेक वाल्व के बाद क्या करते हैं हम, इसको कनेक्ट कर देते हैं एक ऐसे पाइप से, that is known as BP, brake pipe. ऐसा ही करते हैं हम पूरी रैक में या पूरी ट्रेन में हम इस व्यवस्था को, ये जो यहाँ तक की व्यवस्था है लोको की, लोको में कंप्रेसर होगा, एयर को कंप्रेस करेगा, एमआर में स्टोर कर लेंगे। यहाँ ड्राइवर के पास S A nine, A nine वगैरह हैंडल होते हैं जिनके द्वारा वो उस प्रेशर को रेगुलेट करेंगे। और फिर क्या होगा, इस, इसको हम कनेक्ट कर देंगे बीपी, एक ब्रेक पाइप से, और उस ब्रेक पाइप को कनेक्ट कर देंगे हम डिस्ट्रीब्यूटर वाल्व से, और उस डिस्ट्रीब्यूटर वाल्व से हम प्रेशर को दे देंगे किसमें, इस ब्रेक सिलेंडर में। तो ये ब्रेक सिलेंडर तक की जो व्यवस्था है, यहाँ से यहाँ तक की व्यवस्था, इधर की व्यवस्था, दैट इज द, ये वो उपकरण की व्यवस्था है जो सोर्स ऑफ एनर्जी हमारे, हमारे पास है, कंप्रेस्ड एयर जो है उसको ब्रेक सिलेंडर तक लाने की। ब्रेक सिलेंडर तक जब ये आ जाएगा कंप्रेस्ड एयर, तो ये क्या है, सोर्स ऑफ एनर्जी फोर्स में तब्दील हो जाएगी, फोर्स में बदल देगी, ये फोर्स इस पर लगेगा पिस्टन पे, और इस फोर्स को फाइनली हमको क्या करना है, ये व्हील तक पहुंचाना है। इस फोर्स को हमको व्हील तक पहुंचाना है। तो जो भी व्यवस्था हम यहां से इस फोर्स के यानी पिस्टन से यहां तक की जो व्यवस्था है उसे बोलते हैं ब्रेक रिगिंग, या बोलेंगे ये ब्रेक गियर। इसे क्या बोलेंगे, ब्रेक गियर या ब्रेक गियर, ब्रेक रिगिंग। पिस्टन से फोर्स को व्हील तक ट्रांसमिट करने के लिए जिन उपकरण की व्यवस्था, अ, या जिन पुर्जों की आवश्यकता होती है उन्हें हम बोलते हैं ब्रेक रिगिंग या ब्रेक गियर। तो यहां से ये पूरा है AIR BRAKE SYSTEM. यहां से इधर की जो व्यवस्था है ब्रेक सिलेंडर से इधर की व्यवस्था में, इसमें आप क्या-क्या पढ़ेंगे वो मैं बताता हूं। एक तो बीपी, बीपी का पाइप, दो FP feed pipe, air hose pipe जो आप इधर लगाएंगे, मान लें इधर ऐसे करके जो एयर हॉज पाइप पढ़ेंगे पूरा, इधर भी प्रत्येक कोच के एंड पर एयर हॉज पाइप लगेंगे, है ना। चौथा है कट ऑफ एंगल कॉक, पांचवा है डर्ट कलेक्टर, छठवां है आइसोलेटिंग कॉक, सातवां है नॉन रिटर्न वाल्व, आठवां है डिस्ट्रीब्यूटर वाल्व। ये सारी चीजें यहां से इधर की चीजों को पढ़ेंगे पहले लेक्चर में, पहले वीडियो में हम डिस्ट्रीब्यूटर वाल्व, और नौवां है कंट्रोल रिजर्वॉयर, दसवां है एक्सिलरी रिजर्वॉयर। अगर ये पैसेंजर गाड़ी है तो इसमें गार्ड इमरजेंसी वाल्व होगा और पैसेंजर इमरजेंसी अलार्म वाल्व होगा और passenger emergency alarm signal device. ये सारी चीज़ें यहाँ से यहाँ तक हैं। और कोई भी कोच हो, कोई भी वैगन हो, यहाँ से यहाँ तक की व्यवस्था लगभग लगभग सभी में सेम होती है, कोई दिक्कत नहीं है। कंप्रेस्ड एयर को सिलेंडर तक लाने की व्यवस्था है वो लगभग सभी में, चाहे वो एलएचबी है, चाहे आईसीएफ है, चाहे वैगन है, लगभग लगभग सब में सेम है। अब जब ये कंप्रेस्ड AIR BRAKE सिलेंडर तक आ जाएगी तो ब्रेक सिलेंडर से जब ये फोर्स के रूप में ट्रा-, अ, बद-, तब्दील हो जाएगी और उस फोर्स को ब्रेक सिलेंडर के पिस्टन पर जो फोर्स होगा उस फोर्स को आपको ट्रांसमिट करना है, अ, अ, व्हील तक। तो व्हील, व्हील और ब्रेक सिलेंडर के पिस्टन के बीच में जो डिस्टेंस है उसके बीच में जो पुर्जे होंगे वो सभी होते हैं ब्रेक रिगिंग, ब्रेक रिगिंग वाले। और ब्रेक रिगिंग में क्या-क्या आएगा आपका, एक तो, एक तो आएगा ये फ्लोटिंग लीवर जिसको बोलेंगे आप फ्लोटिंग लीवर, एक तो लाइव लीवर, फ्लोटिंग लीवर जो दो होंगे लाइव और डेड, है ना, एम्प्टी और लोडेड टाई रॉड, इनको सब पढ़ना है। ब्रेक रिगिंग के अंदर क्या क्या आएगा मैं ये बता रहा हूँ। पिस्टन से फोर्स व्हील तक जाएगा तो उसके बीच बीच में क्या क्या आएगा, फ्लोटिंग लीवर आएंगे जो आपने पढ़े होंगे, लाइव लीवर और dead lever, empty loaded tie rod आएगी, ऐसे भी आएगा, कंट्रोल आर्म आएगी, लॉन्ग पुल रॉड और शॉर्ट पुल रॉड आएगी, इक्वलाइजिंग लीवर आएगा, पुश रॉड आएगी, पुल रॉड आएगी, है ना, एंड पुल रॉड आएगी, इसको एंड पुल रॉड बोल रहे हैं, long pull rod, short pull rod आएंगी। मतलब ये सारी व्यवस्था है। और एक आपका empty load device, hand brake, ठीक है, ये सारी चीज़ें आएंगी। ये सारी चीज़ें क्या करती हैं, ब्रेक सिलेंडर से फोर्स को व्हील तक ट्रांसमिट करती हैं, मतलब यहाँ से यहाँ के बीच लगी होंगी। तो इंडियन रेलवे में क्या है, सारी कवायद इस बात की है, सारा प्रयास इस बात का है कि इस फोर्स को यहाँ से यहाँ तक के बीच में जितने भी ये सामान हैं इनको कैसे मिनिमाइज किया जाए, है ना। इसमें बहुत कुछ ज़्यादा अंतर नहीं कर सकते हैं आप। इधर का जो पाइप है, brake pipe, heat pipe, cut off angle cock, DB वगैरह, ये इन सब चीज़ों में बहुत ज़्यादा मॉडिफिकेशन नहीं कर सकते हैं। अब दिक्कत ये होती है कि इस फोर्स को ब्रेक सिलेंडर के पिस्टन पे एक बार फोर्स पड़ा, आगे को पिस्टन निकला, उस फोर्स को आपको व्हील व्हील तक ले जाना है, और उस व्हील तक ले जाने के लिए पहले इतनी व्यवस्था यूज़ करते थे, और इस व्यवस्था के बाद जो सिस्टम बनता था उसे हम बोलते थे UMBS, under frame mounted brake system, under frame mounted air brake system. ये पूरा UMBS था, UMBS, UMBS था पहले, है ना। क्यों क्यों था कि ये ये जो ब्रेक सिलेंडर है उस पर डिपेंड करता है ये माउंट कहाँ है। ये माउंट अगर अंडर फ्रेम पे है तो उससे जो ब्रेक सिस्टम होगा वो होगा UMBS। अगर इस ब्रेक सिलेंडर को आप बोगी पर बोगी पर माउंट कर देंगे तो उसको बोलेंगे BMBS। और इसी ब्रेक सिलेंडर को जब एक्सल पर माउंट कर देंगे तो आप बोलेंगे उसे disc brake air brake system.
ठीक है, तो एक्चुअली क्या है कि एक्चुअली ये सारी जो व्यवस्था है ना, ये सारा एडवांसमेंट है। वो दिक्कत ये है कि जो UMBS था, उस UMBS में ये ब्रेक सिलेंडर अंडर फ्रेम पर माउंट होता था और इतना सारा तामझाम था, इतने सारे पुर्जे थे, जिससे क्या होता है, एक तो सबसे बड़ा गया है इसका वेट बढ़ जाता है। वेट बढ़ने के बाद इसका क्या मेंटेनेंस महंगा है, और जो ऐसे भी वगैरह हैं टूट जाती थी, पहले ब्रेक ब्लॉक कास्ट आयरन के होते थे, तो मतलब बहुत सारी समस्याएं थी UMBS में। फर्दर इंप्रूवमेंट किया गया, BMBS बनाया गया। कारण ये था कि ये सारे जो हैं पुर्जे वो कैसे कम किए जाएं, यहाँ से फोर्स को यहाँ व्हील तक ट्रांसमिट करने के लिए इतने पुर्जे लगाने की आवश्यकता न पड़े, तो हमने BMBS ला दिया और BMBS में क्या कर दिया, ये SAB को हटा दिया। जो बाहर से आप SAB लगाते थे, जिसमें बहुत सारी पढ़ेंगे आगे SAB वगैरह, ये सारी चीज़ें पढ़नी है हमको। फाइनली मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये जो इम्प्रूवमेंट हुआ है AIR BRAKE system में, ये इसलिए हुआ है कि एयर जो ब्रेक सिलेंडर से जो फोर्स है वो जब व्हील तक ट्रांसमिट होता है तो कम से कम पुर्जे हों, कम से कम जिसका मेंटेनेंस हो, कम से कम पुर्जे होंगे तो उनमें वेट कम होगा, वैगन कोच की कैरिंग कैपेसिटी ज़्यादा होगी अगर उसमें कम वजन होगा तो। अब इतने सारे लगा देंगे आप, आप अगले लेक्चर में पढ़ेंगे कि इसमें कितना वजन होता है। लीवर वगैरह होते हैं जो हॉरिजॉन्टल लाइव लीवर, ये ऐसे भी वगैरह, इनमें वेट होता है और इनका मेंटेनेंस भी महंगा होता है, उतने रिलायबल नहीं होते हैं। तो इन सब चीज़ों को हटाया, जैसे हमने क्या किया BMBS में SAB को हटा दिया, इनबिल्ट SAB बना दिया उसमें, है ना, जब BMBS वगैरह होता है। और क्या हुआ, जैसे फ्लोटिंग लीवर हम, हम क्या लगाते थे इसमें, ये एम्प्टी लोडेड डिवाइस, उसको क्या किया, वो इतना तामझाम हटा के हमने क्या किया, LSD ले आई, लोड सेंसिंग डिवाइस, और उससे भी काम नहीं चला तो APM, ऑटोमेटिक प्रेशर मॉडिफायर। तो मतलब क्या है, और ये जब BMBS में देखेंगे तो जब ब्रेक सिलेंडर को ही आप बोगी पर लगा दोगे तो इतने सारे चीज़ों की आवश्यकता नहीं है। और इसमें क्या हुआ है, डिस्क में ब्रेक सिलेंडर को जाके सीधा ही disc brake पर लगा दिया है, तो बीच में जो फोर्स ट्रांसमिशन के लिए जिन पुर्जों की आवश्यकता पड़ती थी उनकी आवश्यकता नहीं पड़ती है। अब ये सारी चीज़ें हट गई हैं। ये सारी चीज़ें इसलिए पढ़नी पड़ेंगी क्योंकि ये मालगाड़ी में जो UMBS है, under frame mounted brake system है, उसमें ये सारी चीज़ें हैं। इक्वलाइजिंग लीवर है, SAB है, एम्प्टी लोडेड टाई रॉड, ये सारी चीज़ें हैं, तो इनको पढ़ेंगे हम। तो कुल मिला के हम इन चीज़ों को पढ़ेंगे एक वीडियो में, अगले वीडियो में हम इन चीज़ों को पढ़ेंगे, ठीक है। ये इनमें अंतर यही है कि कैसे ब्रेक फोर्स को, कैसे ब्रेक सिलेंडर पर जो फोर्स पड़ता है वो जब व्हील तक ट्रांसमिट हो तो कम से कम पुर्जों की आवश्यकता पड़े, और कम से कम पुर्जे होंगे तो कम से कम मेंटेनेंस, ज़्यादा से ज़्यादा रिलायबिलिटी, ज़्यादा से ज़्यादा कैरिंग कैपेसिटी। थैंक. अगले, अगले दो वीडियो में हम एक में ये समझेंगे सारी चीज़ें कैसे कैसे होती हैं, अगले वीडियो में ये समझेंगे और फाइनली इसको ख़त्म कर देंगे। थैंक्स.